परिचय बच्चो आज हम समावयवों और कार्बनिक अभिक्रियाओं की क्रियाविधी में उपयोग की जाने वाली मूल फूत संकल्पनाओं की बारे में पढ़ेंगे कोई बता सकता है कि समावयव क्या हैं? क्या किसी को नहीं पता किस समावयव क्या हैं? कोई बात नहीं मैं बताता हूँ वे कारबनिक योगिक जिनके अनुसूत्र समान होते हैं पर विन्यास भिन्य होते हैं समावयव कहलाते हैं समावयववों के उधारण है डाई मेथिल एथर और इथेनौल इनके अनुसूत्र समान होते हैं पर विन्यास भिन्य होते हैं सर ये अभिक्रियाओं की क्रियाविधी क्या होती है? अभिक्रिया की क्रियाविधी विभेने चरणों का एक अनुक्रम है जिसके दोरान कार्भनिक अभिक्रिया होती है इस अध्याय में हम समाव यव और कार्बनिक अभिक्रियाओं की क्रियाविधी में उप्योग की जाने वाली मूल भूत संकल्पनाओं की बारे में पढ़ेंगे उद्देशे इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे समाव यव और उसके प्रकारों को समझना कार्बनिक अभिक्रियाओं की क्रियाविधी में मूल भूत संकल्पनाओं को समझना समाव यव और के विभिन प्रकार होते हैं समावयवता को सन्दचनात्मक और त्रीविम समावयवता में वर्गी कृत किया जा सकता है। सन्दचनात्मक समावयवता को श्रिंख्रा समावयवता, स्थिती समावयवता, क्रियात्मक समावयवता और मध्यावयवता में उपविभाचित किया जा सकता है। त्रीविम समाव्यवता को भी पुनान जयामितिये और प्रकाशिये समाव्यवता में वर्गी क्रिद किया जा सकता है सन्रचनात्मक समाव्यवता वे यौकिक जिनके अनुसूत्र समान होते हैं परंतु अणूओं की सनचना अणू के अंदर परमाणूओं का परस पर आबंदित होने का क्रम भिन होती है सनचनात्मत समावयव कहलाते हैं श्रिंकला समावयवता श्रिंकला समावयव योगिकों के अणुसूत्र समान होते हैं पर कारबन के अणुओं का एक दूसरे से चुड़ने का क्रम भिन भिन होता है. इस्थिती समावियवता वह समावियवता जो समान श्रिंकला में प्रतिस्थापी समों की इस्थिती में भिनता के कारण होती है इस्थिती समावियवता कहलाती है क्रियात्मक समों समावियवता इनके अणुसूत्र समान होते हैं परन्तु क्रियात्मक समूं भिन्न भिन्न होते हैं मध्यावयफ्ता ये समावयफ्ता क्रियात्मक समूं के दोन तरफ कारबन अणूं के आसमान वित्रन के कारण उत्पन होती है त्रिविम समावयव वे यौकिक होते हैं जिनमें सनुजना एवं परमाणों के आबंधन का क्रम तो समान होता है परंतु उनके परमाणों या समूहों की त्रिविम इस्तियां भिन्य होती हैं प्रिवेमस समाव यफ्टा को जया मितिये एवं प्रकाशिये समाव यफ्टा में त्वर्गी क्रित किया जा सकता है कार्बनिक योगिकों की क्रिया विधी में मूल भूत संकल पनाए कार्बनिक अभी क्रियाएं रसायनिक क्रियाएं हैं जिनमें कार्बनिक योगिक भाग लेते हैं कार्बनिक अड़ों को क्रिया धारक भी कहते हैं जो किसी उचित अभी कर्मक से क्रिया करके मध्य वर्ती और उसके बाद अंतिम उत्पात बनाते हैं कारवनिक अभी क्रियाओं की क्रियाविधि रातमिक अभी क्रियाओं का उत्रोतर क्रम है, जिसके फलसरूप सम्पून रासाइनिक परिवर्तन दाप्त होता है. सहसाियोजक आबंध का विदलन एक सहसेयोची आबंद को दो तरीकों से विदलित किया जा सकता है पहला विशम अपघटनी विदलन और दूसरा समापघटनी विदलन विशम अप घटनी बिद्लन में विदलित होने वाले आबंद के दोनों इलेक्ट्रॉन उनमें से किसी एक परमाणों पर चले जाते हैं जिनके बीच आबंद का विद्लन हुआ है उधारण सभी कारबंध नायनों के कारबंध परमाणों पर धनावेश होता है कारबद नायनों का वर्विकरन प्रात्मिक कारबद नायन इसमें कारबन परमाणूं जिस पर धनावेश होता है केवल एक एलकिल समूं से अबंदित होता है इन्हें एक डिक्री कारबद नायन भी कहते हैं दुईतियक कारबद नायन इसमें कारवन परमाणूं जिस पर धनावेश होता है दो एलकिल समों से अबंदित होता है इन्हें दो डिक्री कारवद नायन भी कहते हैं कृतियक कारबदनायन इसमें कारबन परमाणूं जिस पर धनावेश होता है तीन एलकिल समों से आबन्दित होता है इन्हें तीन डिक्री कारबदनायन भी कहते हैं कार्बद नाइनों के स्थायत्व का ग्रम है एक कार्ब रणायन रणात्म कावेश वाला अनों होता है जिसमें रणावेश वाला एक कार्बन होता है सरलतम कार्ब रणायन मैथाइट है जिसे मीथेन से एक प्रोटॉन की हानी द्वारा वित्पन किया जा सकता है समाप घटनी विदलन जब सहसेयोजी आबंद तूटता है और तोनों परमाणों पर आबंद का एक-एक इलेक्टॉन बना रहता है यह प्रक्रिया समाप घटनी विदलन या ओमलिसिस कहलाती है कभी कभी इस क्रिया में मुक्त मूनक भी बनाते हैं एक इलेक्टॉन के संचलन को फिश्धुप तीर के दवारा रजशित किया जाता है नाभिक इसने ही और इलेक्टॉन इसने ही वे अभिकर्मक जो इलक्ट्रोनों के धनी होते हैं जैसे कलोराइट आयन इसको नाभिक इसने ही कहते हैं क्योंकि वे धनावेश की खोज करते हैं और धनावेश नाभिक में होता है नाभिक इसने ही अभिक्रिया को किसी एक पर्मानों की दूसरे पर्मानों को इलेक्टरौन प्रदान करने की प्रबृत्ति के रूप में भी परिभाशित किया जा सकता है वैसे अभी कर्मक जो इलेक्ट्रोन नियून होते हैं जैसे कारबदनायन इन्हें इलेक्ट्रोन इसने ही निर्दिश्ट किया जा सकता है इलेक्टोन इस नहीं को किसी परमानों से इलेक्टोन ग्रहन कर लेने की प्रवृत्वी के रूप में भी परिभाशित किया जा सकता है कारवनी कभी क्रियाओं में इलेक्टोन संचलन इलेक्ट्रोनों के संचलन को मुड़े हुए तीरों के द्वारा दर्शाया जाता है तीर की पूंच उस इस्थान को दर्शाती है जहां से इलेक्ट्रोन युग्म इस्थाना अंतरेत होता है और तीर का शीर्ष उस इस्थान को दर्शाता है जिस पर इलेक्ट्रॉन युग्म को ले जाया जाता है एक इलेक्ट्रॉन के संचलन को अर्दिश शीर्ष तीर के द्वारा दर्शाया जाता है जह संयोजी या बंधों में इलेक्ट्रॉन विस्थापन के प्रभाव एक आक्रमन कारी अभी कर्मक धनावेशित या रिणावेशित हो सकता है आता अभी कर्मक अभी क्रियक क्रियाधार पर तभी आक्रमन करता है जब क्रियाधार पर विपरीत आपेश विक्सित होता है और क्रियाधार इलेक्ट्रोनों के इस्थानांत्रन से अइस्थाई दुरुफता विक्सित कर लेता है क्रियाधार के अनु में इस तरह से इलेक्ट्रोनों का इस्थानांत्रन इलेक्ट्रोन इस्थानांत्रन प्रभाव या इलेक्ट्रोमेरी प्रभाव कहलाता है प्रेंडिक प्रभाव ये एक स्थाई स्थनांत्रण है जो दो पर्माणों की विद्ध रिणात्मक्ता में अंतर के कारण उत्पन होता है अब हम کارबन परमाणों की एक श्रिंकला पर विचार करेंगे जिसमें अंतिम कारबन परमाणों क्लोरीन परमाणों से जुड़ता है प्लोरीन कारवन की तुल्ला में ज्यादा विद्ध रणात्मत है अता कारवन एक और प्लोरीन परमाणों के बीच जैसेयोजी आबंध में इलेक्टोन युक्म प्लोरीन परमाणों की ओर विस्थापित हो जाता है इस कारण क्लोरीन परमाणों आंशिक रिनावेश प्राप्त कर लेता है और कारबन एक पर आंशिक धनावेश उत्पन हो जाता है अब कारबन एक आंशिक रूप से धनाबेशित है तो ये कारबन एक और कारबन दो के बीच बनने वाले सहसेयोजी आबंद के इलेक्टॉन युगम को अपनी ओर आकरशित कर लेता है जिसके कारण कारबन दो पर आंशिक धनाबेश उत्वन हो जाता है पर ये आवेश कारबन एक पर होने वाले आवेश की तुलना में कम होता है क्योंकि प्रभाव कारबन एक से कारबन दो में पारित हो जाता है इसी तरह कारबन तीन भी आंशिक रूप से धनाबेशित हो जाता है जो कारबन दो के आवेश की तुलना में कम होता है कार्बन की श्रिंखला में पास के कार्बन पर्माणू पर इस प्रकार इलेक्ट्रॉनों का इस्थानांतरण या अपनी और अकर्षित किया जाना प्रेंडिक प्रभाव कहलाता है प्रेंडिक प्रभाव को निरूपित करने के लिए आई चिन्न का प्रियोग किया जाता है वे समूह जो इलेक्ट्रॉन ग्रहन करते हैं वे रनात्मक आई प्रभाव कारग कहलाते हैं और जो समूह इलेक्ट्रॉन युप्त करते हैं धनात्मक आई प्रभाव कारग कहलाते हैं अनुनाद संदचना कुछ कार्बनिक योगिकों के वैवाहार को केवल एक लूईस संदचना के द्वारा नहीं समझाया जा सकता है उधारण तालोईन अनुनाद संदचनाएं दो या दो से अधिक लूईस संदचनाओं का ततिलिधित्व करती हैं जो केवल उनके इलेक्ट्राणों के स्थापन में ही भिन्न होती हैं। कार्बनी कडूं बेंजीन को केवल एक लूई सनचना के द्वारा प्रदेशित नहीं किया जा सकता। क्यूंकि इसकी चक्रिय सनचना में एकांतरित एकल और दूई आबंद होते हैं। बेंजीन, रिंग, प्रथम और दूईतिय सनचना का अनुनाद संकर है जिन्हें अनुनाद सनचना के कहते हैं। अनुनाद सनचना का अन्योधरन एसिटून आयन है। अनुनाद संकर की वास्तविक सनचना और न्यूनतम उर्जा वाली अनुनाद सनचना की उर्जा के अंतर को अनुनाद स्थाई करण उर्जा कहते हैं। अनुनाद सनचनाओं को लिखते समय निनलिखित नियमों का पालन किया जाता है। नाभिक की समान स्थिति और अयुक्दमित इलेक्ट्रॉनों की समान संख्या अनुनात प्रभाव पाई इलेक्ट्रॉनों का एक से अधिक परमाणों पर विस्थानी करण अनुनात प्रभाव या मैसोमेरिक प्रभाव कहलाता है इसे आर या एम से प्रदशित किया जाता है इसके दो प्रकार है धनात्मक अनुनात प्रभाव धनात्मक आर प्रभाव ये प्रभाव उन समुहों के द्वारा प्रदशित किया जाता है जो पाई एलेक्टरौनों के विस्थापन के दो़ारा बागी कारबणिक अड़ों के लिए एलेक्टरौनों को मुक्ति करते हैं। इलेक्ट्रो मेरी प्रभाव, ई प्रभाव किसी इलेक्ट्रोन इस ने ही अभिकारक के आक्रमन के स्थिती में ये प्रभाव दूई आबंध या त्री आबंध वाले किसी कार्वनिक योगिक में तदर्शित होता है वह परमाणों जिस पर इलेक्ट्रॉन युक में विस्थापित होता है दर्णा वेशित हो जाता है और दूसरा परमाणों धना वेशित हो जाता है ये एक इस्थाई प्रभाव है जैसे ही अभीकारक को हटा दिया जाता है कारबने कड़ों अपने मूल सोरूप में लोड़ जाता है वह प्रभाव जो बहु आबंध वाले अभी कर्मकणू में इलेक्ट्रोन इसने ही अभिकारक के प्रभाव में एक इलेक्ट्रोन युकूं को एक परमाणू से दूसरे परमाणू पर विस्थापित करके अईस्थाई दुरुफता उत्पन्न करता है इलेक्ट्रोमेरिक इलेक्ट्रोमेरिक प्रभाव के दो प्रकार हैं, धनात्मक इलेक्ट्रोमेरिक प्रभाव, धनात्मक इप्रभाव दूई और त्री आबंद के पाई इलेक्राणों का इस्थानांतरण उस परमाणू पर होता है जिससे आकर्माणकारी अभीकर्म का बंधित होता है तब ये प्रभाव धनात्मक ई प्रभाव कहलाता है उधारण के लिए एसिट का एलकेनों के साथ युकमन रनात्मक इलेक्रोमेरिक प्रभाव रनात्मक ई प्रभाव दूई और त्री आबंद के पाई इलेक्राणों का इस्थानांतरण उस परमाणू पर होता है जिससे आकर्माणकारी अभीकर्म का बंधित नहीं होता है तब ये प्रभाव रनात्मक की प्रभाव कहलाता है। उधारण साइनाइड आयन का कार्बोनिल समों के साथ युक्मन। सिग्मा पाई या सिग्मा पी अति व्यापन के द्वारा सिग्मा एलेक्ट्रोनों का विस्थानी करण अति सिग्मन कहलाता है। ये सिग्मा आबंद पाई आबंद के साथ संयुक्मन में या सिग्मा आबंद पी कक्षक के साथ संयुक्मन में एलेक्ट्रोनों के विस्थानी करण में भाग लेते हैं और तब निकाय को इस्थायत उप्राप होता है उधारण प्रोपेन में CH3 समूं के तीन CH सिग्मा आबंध होते हैं जो की पाई आबंध के साथ संयुक्मेत रहते हैं सिग्मा एलेक्ट्रोन समीफर्थी कारवन कारवन आबंद पर इस्थानांतरित हो जाते हैं और पाई एलेक्ट्रोन अंतिम CH2 कारवन पर इस्थानांतरित हो जाते हैं। प्रोपीन के तीन सन अचनात्मक ठाशे समभावित हैं क्योंकि इसमें तीन CH सिगमा आबंद होते हैं. विस्थानी करण में सिग्मा इलेक्ट्रानों की भागिदारी के कारण कारवन और हाइटोजन के बीच आबंद सनचनात्मक भाँचे में माजूद नहीं होते जिसके कारण अती सेयुक्मन को आबंद रहित अनुनात की कहा जाता है क्या आप जानते हैं हाइटोजन अनु में सिग्मा आबंध दो एक एस कक्षकों के अती ब्यापन से बनता है मौसिस गॉंबर्ग रसाइन शास्त के संस्थावक है सारांच आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोराएं वे यौकिक जिनके अनुसूत्र समान होते हैं इन पर वन्यास भिन होते हैं समावयव कहलाते हैं समावयवता के प्रकार है संदचनात्मक समावयवता और त्रीविम समावयवता किसी अभिक्रिया की क्रियाविधी सामान अभिक्रियाओं का उत्रो तरक्रम है जिसके परिणाम सरूप संपून रासायनिक परिवर्दन का अब्द होता है एक सहसेयोची आबंद को विशम अभघटनी विदलन और समावघटनी विदलन के द्वारा तोड़ा जा सकता है विशम अभघटनी विदलन में आबंद के दोनों इलेक्रोन दो परमाणों में से किसी एक पर चले जाते हैं जिनके बीच आबंद का विदलन हुआ है जब सहसे योची आबंध इस तरह टूटा है कि हर पर्माणूं पर आबंध का एक एलेक्टॉन देह जाता है तो यह प्रक्रिया समाप घटनी विदलन कहलाती है ना भी किसने ही अभिक्रिया को किसी एक पर्माणूं की दूसरे पर्माणों को इलेक्ट्रॉन प्रदान करने की प्रावृत्ती के रूप में परिभाशित किया जा सकता है इलेक्ट्रॉन इसने ही अभिक्रिया को किसी एक पर्माणों की दूसरे पर्माणों से इलेक्ट्रॉन ग्रहन करने की प्रवृत्ती के रूप में परिभाशित किया जा सकता है। दो पर्माणों की विद्धृत रनात्मक्ता में भिनता के कारण इलेक्ट्रॉनों का हिस्थाई स्थानांत्रन प्रेंडिक प्रभाव कहलाता है। पाई इलेक्ट्रोनों का एक से अधिक परमाणों पर विस्थापन, अनुनाद या मैसुमेटिक प्रभाव कहलाता है। बहु आबंध वाले किसी कारबनी कड़ों में इलेक्ट्रोन युक्म के विस्थापन के कारण उत्पन हुई आइस्थाई दुरुफता इलेक्ट्रोमेरी प्रभाव कहलाती है। सिग्मा पाई या सिग्मा पी अतिव्याबन के द्वारा सिग्मा इलेक्रोनों का विस्थानी करण अतिस सैयुगमन कहलाता है.